दोस्तों आज की कहानी है बहु तेरी माँ भी मैं और सास भी मैं ही। दोस्तों कहानी शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल को subscribe नहीं किया हो तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुंचे हर नया वीडियो।
जब देखो तब अपनी माँ से बात करती रहती है। घर में इतने काम पड़े पर नहीं, पहले अपनी माँ से बात कर लेगी फिर सारे काम करेगी। मैं क्या दुश्मन हूँ, माँ नहीं हूँ क्या? मुझ पे तो कभी इतना प्यार नहीं आता, बस अपनी माँ ही माँ दिखाई देती है। भुनभुनाती हुई राजबाला जी अपनी बहू को देख देख कर कोस रही थी। उधर सलोनी मजे से माँ से बात करने में तल्लीन थी, तभी उसके मोबाइल पर पति रितेश का कॉल आने लगा। सोच लिया आज पहले माँ का दिन फिर बाकी काम, पर जब तीन चार बार फोन आ गया तो माँ से बोली, माँ बाद में फिर फोन करूँगी, पता नहीं रितेश बार बार फोन क्यों कर रहा है, जरा बात कर लूँ। फोन काट रितेश को फोन लगा दी। अरे कहाँ बात करने में मशगूल थी माँ, खाना खा ली, दवाइयाँ ले ली, सीधे सवाल दाग दिया, लो माँ से बात कर लो, तुम्हें तो मेरे हाँ करने पर भी विश्वास नहीं होगा। कहते हुए सलोनी जी राजबाला जी को फोन पकड़ा दी। हाँ बेटा, खाना दवाई सब ले ली, पर देख इसको काम धाम छोड़ लगी है माँ से बतियाने, कभी जो मुझसे भी बात कर ले, तू कब आएगा, जल्दी आ जा, तू नहीं रहता तो घर में मेरा मन नहीं लगता। राजबाला जी ने कहा जल्दी आता हूँ, तुम टीवी देखो, आराम करो, बोलता हूँ सलोनी को तुम्हारे साथ बात करे दो जरा उसको फोन। सुनते राजबाला जी ने फोन सलोनी को पकड़ा दिया। हाँ हाँ समझ गई, तुम्हें अपनी माँ की फिक्र होती, मुझे भी हो सकती है ना, वैसे आज माँ का जन्मदिन है इसलिए ज़्यादा बात करने लगी, खैर तुम्हें उससे क्या मतलब, वो भी माँ ही है, तुम्हारी जन्मदिन की बधाई दे देना। सलोनी को रितेश की बात सुन गुस्सा आ रहा था, फोन रख अपना काम निपटा राजबाला जी के कमरे में गई तो वो सो गई थी। सलोनी का मन ना लगा तो फिर माँ को फोन लगा दी। माँ एक बात बताओ, ये सास कभी माँ का एहसास करवा सकती है? क्यों क्या हुआ? समधन जी ने कुछ कहा? सलोनी की माँ सुभद्रा जी ने पूछा। अब तुम ही बताओ, दो महीने हुए शादी को, तुमसे बात करने लगती वह रितेश से शिकायत लगा देती और रितेश खुद बीसों बार माँ के लिए फोन करते रहते। मैंने कर दिया एक फोन, माँ को क्यों नहीं दे देते, पहले लैंडलाइन भी थी, अब वो हटा दिया तो मेरे फोन पर ही बात होती है। ये सब छोड़ो, तुम मुझे बताओ ना, क्या सास कभी माँ की तरह एहसास करा सकती है? सलोनी की सुई उसी बात पर अटक गई थी। बेटा बहुत बार एक औरत सास तो बन जाती है पर वह अपने बच्चों जैसा प्यार बहू को नहीं दे पाती। दामाद पर तो प्यार लुटा भी देती है क्योंकि वह उसकी बेटी के नाज नखरे जो उठाता। बेटी के लिए दामाद की माँ बन भी जाती पर बहू के साथ दिक्कत ये होती है कि वह उस घर की हिस्सेदार, दावेदार और बहुत कुछ पर सास की तरह उसका भी आधिपत्य हो जाता। शायद यही बात एक औरत बर्दाश्त नहीं कर पाती और सास बनकर बहू को अपना नहीं पाती। पर हर बार ऐसा हो जरूरी नहीं। वैसे जितना समधन जी को जाना उनमें भरपूर ममता। बस तू भी थोड़ा उनसे बात कर लिया कर, फिर देखना धीरे धीरे तू मुझसे कम उनसे ज्यादा बात करेगी। सुभद्रा जी ने कहा पता नहीं माँ कब सासू माँ के मन को भाऊंगी, जब देखो कुछ ना कुछ कमियां निकालती रहती, क्या मुझ में कोई खूबी ही नहीं। ऐसा लगता शादी से पहले जो लोग तारीफ करते थे वो गलत करते थे क्या? सलोनी ने कहा। अरे नहीं बेटा, अभी नया नया रिश्ता है तुम दोनों का, देखना सब ठीक हो जाएगा। सुभद्रा जी ने कहा। माँ बेटी बातें कर फोन रख दी। सलोनी कोशिश करती रहती सासू माँ ज्यादा मीन मेख ना निकाले और वो भी अब थोड़ा बहुत उनके पास बैठकर बातें करने लगी थी पर अभी भी वह उनके साथ आरामदायक स्थिति में नहीं आ पाई थी। इसी बीच एक दिन सुभद्रा जी को दिल का दौरा पड़ा और वो चल बसी। सलोनी का तो रो रो कर बुरा हाल था। रितेश और राजबाला जी भी साथ ही गए थे। सलोनी अपने पिता और भाई को पकड़कर खूब रही। कुछ दिन वहां रहकर काम क्रिया के बाद अपने घर आ गई। यहाँ आकर अब हंसने बोलने वाली सलोनी चुप रहने लगी थी। रितेश तो ऑफिस चले जाते तो सलोनी दिन भर माँ से बात करती थी। अब घर फोन कर पापा का हाल समाचार पूछने लगी। पापा पहले भी कम बात करते थे, अब चुप सी हो गए थे। राजबाला जी बहू की ये हालत देखकर परेशान होने लगी थी। अब तो सलोनी हर काम बंद कर दिया करती, कुछ कहती नहीं। रितेश भी समझा कर थक चुका था। मम्मी जी चली गई, तुम इतना सोचकर खुद बीमार हो जाओगी। एक दिन सलोनी रोते रोते सो गई पर सिसकियां बंद नहीं हो रही थी। राजबाला जी किसी काम से सलोनी के कमरे में आई तो उसे इस तरह सोता देख पास आई, सिर पर हाथ फिराते हुए बोली, मत रो मेरी बच्ची, मानती हूँ माँ का जाना कितना दुख देता है, पर तू चिंता मत कर, मैं हूँ तेरे पास। यूँ कब तक आंसू बहाती रहेगी? जो बात करनी मुझसे कर लिया कर। क्या मैं तेरी माँ नहीं बन सकती? तू मुझे माँ नहीं समझ सकती? माना सास हूँ तेरी बुराई भी कर दिया करती थी, पर बेटा उसमें भी मेरा ही स्वार्थ था। मैं चाहती थी तू मेरे से बात कर, मुझे भी माँ समझ, पर तू मुझे समझ ही नहीं पा रही थी। अभी भी देर नहीं हुई है, जब उठोगी तो अपनी माँ सामने पाएगी माँ का एहसास। अब मैं तुम्हें कराऊंगी, तू बस देखती जा। राज बालाजी यूं तो धीरे धीरे कह रही थी, पर सलोनी को सब सुनाई दे रहा था। सिसकियों के बीच ही बोली, माँ तुम वापस आ गई मेरे पास। मैं ही जानती हूँ तेरे दिन कैसे गुजर रहे थे बिना तुमसे बात किए। अब तुम आ गई हो, देखना सब ठीक हो जाएगा। कहते हुए जैसी आँख खोली, सामने सास को देख हड़बड़ा गई। क्या हुआ बेटा? मैं हूँ। क्या मैं तेरी माँ नहीं हूँ? क्या तू मुझसे कुछ बात नहीं कर सकती? हमेशा सास के आवरण में रखेगी तो हम कभी माँ बेटी नहीं बन पाएंगे। जो कहना दिल खोल कह बहू, आज के बाद तेरे लिए तेरी माँ भी मैं और सास भी मैं ही। चल अब आंसू पोंछ और आ, आज मैं तेरे लिए चाय बनाती हूँ। माँ बेटी आज गिलास में चाय पिएंगे। सलोनी की माँ को गिलास में चाय पीना पसंद थी तो अक्सर माँ बेटी गिलास भर कर बैठ जाती थी। राज बालाजी ने कहा। सच्ची माँ कह। सलोनी सास के गले लग गई। आज उसे एहसास हो रहा था, अगर आप अपने रिश्ते को समझोगे तो सामने वाला भी कहीं ना कहीं आपको समझेगा। बस कुछ वक्त लग सकता, पर पहले तो करनी पड़ती है। सलोनी अपनी माँ से हर बात कहा करती थी। अब माँ के जाने के बाद सास के साथ अपने रिश्ते मधुर बनाने लगी और अब दोनों माँ बेटी की तरह दिन भर घंटों इधर उधर की बातें करती रहती है।
सास बहू का रिश्ता गुलाब का फूल और कांटों जैसा, तरीके से पकड़ो तो कांटे नहीं चुभेंगे और जो तरीके से ना पकड़े कांटे चुभेंगे। बस दोनों ही गुलाब है, खुशबू बिखरने के लिए मनमुटाव वो कांटा है जो अगर चुभ गया तकलीफ दे जाता। सास को माँ बनने में और बहू को बेटी बनने में वक्त जरूर लगता, पर ये तो वो भावना है जो बस व्यवहार से छलक कर आता है।